नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मयंक शर्मा और NISHCHAY ACADEMY पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, NISHCHAY ACADEMY आपके लिए लाया है मध्य प्रदेश प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन अर्थात संविदा परीक्षा वर्ग तीन की टेस्ट सीरीज। दोस्तों, अभी तक आपने जितनी भी तैयारी की है, जितनी भी पढ़ाई की है, अब वक्त आ गया है कि आप उसका अच्छी तरीके से खुद का आकलन करें और समझें कि आप कितने पानी में हैं। तो इसके लिए आपको टेस्ट सीरीज की आवश्यकता पड़ेगी। तो NISHCHAY ACADEMY की इस टेस्ट सीरीज में क्या-क्या होगा एक बार इसे देख लेते हैं। इसमें बीस फुल टेस्ट होंगे जिसमें हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के जो है वो प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसके अलावा बीस पेपर विषयवार होंगे, संस्कृत भाषा भी इसमें इंक्लूड की गई है, तो वहां पर आपको कहीं और भटकने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा आपको इसकी ई बुक भी दी जाएगी, सॉफ्ट कॉपी दी जाएगी, जिससे आपको कहीं और दूसरी चीजों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, यहीं पर आपको जो है वो सारी चीजें मिल जाएंगी। और साथ-साथ जब आप टेस्ट दे रहे होंगे या दे चुके होंगे, उसके बाद आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा कि किस तरीके से इसकी विस्तृत व्याख्या होगी और ये प्रश्न आपके साथ-साथ जो है वो दूसरे प्रश्न भी किस तरीके से जो है वो वहां पर कवर कर देंगे, वो भी आपको यहाँ पर सहायता हो जाएगी। ये हिंदी माध्यम में होगा, अर्थात हिंदी मीडियम में होगा। कब से शुरू होने वाला है तो पंद्रह जनवरी से जो है वो शुरू होने वाला है, तो जल्दी से जल्दी सभी लोग रजिस्टर्ड कर लीजिए। यदि कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी समस्या आती है, तो आप eight two three four zero five zero five double four इस पर कॉल करके जो है वो हमसे संपर्क कर सकते हैं, जिसमें आपको सारी आपकी जो समस्या है, जो दिक्कतें हैं, उसका समाधान कर दिया जाएगा। और इस टेस्ट को देने के लिए आपको जो है वो गूगल प्ले स्टोर से जो है वो हमारा NISHCHAY EXAM App जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा, जिससे वहां पर आप टेस्ट दे सकते हैं। दोस्तों, जो हमारा शेड्यूल होगा वो क्या-क्या होगा एक बार देखते हैं। पंद्रह जनवरी से शुरू होने वाला है, उस दिन जो है वो टेस्ट वन होगा, ठीक है। इसके बाद सत्रह तारीख को इसमें आपका टेस्ट टू होगा, फिर उन्नीस तारीख को, उसके बाद इक्कीस तारीख को। आप देख सकते हैं कि दो दो तीन तीन दिन का गैप है, जिससे थोड़ा सा आपको वहां पर रिलीफ मिल जाए और आप थोड़ा सा सोच सकें कि प्रश्न किस तरीके से आ रहे हैं। उसके बाद इक्कीस तारीख को, इक्कीस जनवरी को, तेईस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को, सत्ताईस जनवरी को, उनतीस जनवरी को, उसके बाद सीधा फरवरी में, तो तीन फरवरी, पांच फरवरी, सात फरवरी, नौ फरवरी, तेरह फरवरी, सोलह फरवरी, उन्नीस फरवरी, इसके बाद इक्कीस फरवरी, तेईस फरवरी, पच्चीस फरवरी, इसके बाद सत्ताईस फरवरी और फिर आपको लास्ट में जो मिलेगा वो एक मार्च तक जो है वो आप इसका एक्सेस आपके पास रहेगा। दोस्तों, ये डेट जो है वो हमने इसी तरीके से तैयारी की है, तो कम से कम दो तीन दिन का आपके पास गैप हो, लेकिन उस टाइम पर यदि आपके पास ऐसा है कि समय नहीं है कि आप जो है वो टेस्ट नहीं दे पा रहे हैं, तो बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, उसका एक्सेस आपके पास रहेगा, तो आप बीच के दिनों में भी आप जो है वो टेस्ट दे सकते हैं। बट मेरी राय ये होगी तो जो भी आपको शेड्यूल दिया जा रहा है आप उसके हिसाब से अपना टेस्ट दें, जिससे जो है वो थोड़ी सी हमें बीच में टाइम मिल पाए और हम पूरी तरीके से उसको प्रिपेयर करके चलें। लास्ट बार फिर से कह रहा हूं कि आपको कोई भी समस्या आती है रजिस्टर्ड करने के लिए तो आप eight two three four zero five zero five double four पर जो है वो कॉल करके पूछ सकते हैं। और NISHCHAY ACADEMY का जो ऐप है, निश्चय एग्जाम ऐप जो है वो आप उसे डाउनलोड करना ना भूलें। इसी के आगे जो है वो हम आपको बता देंगे कि ये आपको ऐप जो है वो कहाँ से मिलने वाला है, क्या-क्या प्रोसीजर होगा, इसी वीडियो में हम इसके आगे आपको बता देते हैं।
चलिए हम मोबाइल स्क्रीन पर आ गए हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको निश्चय ऐप जो है वो वहाँ पर आपको टाइप करना है। मैंने यहाँ पर टाइप किया हुआ है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो आपको ये जो है निश्चय एग्ज़ाम जो ऐप है वो आपको मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे। ये मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ है तो मेरे पास ओपन का जो है वो डायरेक्ट मुझे मिल रहा है। तो वहाँ पर आपको इंस्टॉल का मिलेगा तो आप वहाँ पर इंस्टॉल कर लेते हैं। इसके बाद आप जो है वो निश्चय ऐप को ओपन करेंगे। निश्चय ऐप को ओपन करने के बाद वहाँ आपको मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, ओटीपी डालना पड़ेगा। उसके बाद आपका जो ऐप है वो खुल जाएगा। अब हमें देखना है कि आप कहाँ पर जाएंगे और किस तरीके से आपको वहाँ पर मिलेगा। तो स्टोर पर जाएंगे। स्टोर पर जाने के बाद सबसे ऊपर ही प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा ये जो है वो आपको कोर्स मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज़ का जो है वो आपको फोल्डर मिल जाएगा। इसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप बाय now करेंगे और जैसे ही आप इसको जो है खरीद लेंगे, परचेस कर लेंगे, तो आपका वहाँ पर जो है वो एक्सेस मिल जाएगा और आप वहाँ पर जो है वो एग्ज़ाम दे सकते हैं, टेस्ट आप वहाँ पर दे सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये आपको प्रोसीजर अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा।